नमस्कार दोस्तों, मैं आपका भाई बिट्टू और आप देख रहे हैं technical Bittoo phone. दोस्तों 5G network के बारे में कुछ डिस्कशन करेंगे। हम वीडियोस देख के काफ़ी जल्दी इन्फ्लुएंस हो जाते हैं और उन चीज़ों को ख़रीदने के लिए परेशान हो जाते हैं जो हमें दिखाई जाती है। सोचते हैं कि ये चीज़ अब रहेगी नहीं, अब हमें ये खरीदनी ही पड़ेंगी। मैं बात कर रहा हूँ आज से तकरीबन दो साल पहले जब 5G mobile phone market में आए थे, हर किसी को एक इसकी नीड लगने लगी थी, 5G phone खरीदना ही होगा वरना इसके बिना तो भाई साहब जीना मुश्किल हो जाएगा। तो हमने पहले भी इसके बारे में बात करी थी कि 5G phone लेना अभी सही नहीं है। आपका जो 4G network अभी चल रहा है ना, अभी वो पाँच साल और रहेगा मार्केट में, कहीं नहीं जाने वाला भाई। ये वहम अपने दिमाग से निकाल दो, कंपनी हमारे साथ गेम खेल रही है। देखिए, पहले तो कंपनियों ने अपने मोबाइल फ़ोन बीस हज़ार से ऊपर की रेंज में बेचे हमको, कर्जा लेके या फिर उधार करके या फिर किश्तों पे हमने मोबाइल खरीद लिए। आज की डेट में वो दस दस हज़ार रुपये में 5G phone हो गए हैं। मगर कंपनियों ने उस वक्त क्या गेम खेला था और अब क्या गेम खेल रही हैं, चलिए जानते हैं इसके बारे में। देखिए, जो भी कंपनियां इस वक्त 5G phone launch कर रही है ना, तो वो क्या कर रही है कि 5G का प्रोसेसर तो उसमें लगा देती है, मगर वो कैमरे में कुछ कमी कर देती है, उसमें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है हमको, या फिर वो किसी और चीज़ में कॉम्प्रोमाइज़ हमें करा देते हैं। जैसे कि कैमरा अच्छा दे दिया तो प्रोसेसर अच्छा नहीं दिया, प्रोसेसर अच्छा दे दिया तो कैमरा अच्छा नहीं दिया, या फिर उसमें डिस्प्ले एमोलेड की जगह एलसीडी दे दी। कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं वो कॉम्प्रोमाइज़ करा देते हैं हमसे और हमें मैनिपुलेट करके हमें 5G phone बेच दिया जाता है। अब मैं आपसे एक बात पूछना चाहूँगा, हम में से कितने लोग ऐसे हैं इंडिया के अंदर जो 5G गाड़ी का इस्तेमाल कर रहे हैं? कितने लोग ऐसे हैं जो हमारे घरों में एसी लगे हुए हैं 5G वाले? कितने लोग ऐसे होंगे जो 5G वाला पंखा यूज़ कर रहे हैं? और कितने डिवाइस, फ्रिज वगैरह, जिन जो जो चीज़ें बताई जाती थी वो कितनी चीज़ें हैं जो हम घरों में यूज़ कर रहे हैं 5G वाली। मेरा मानना तो ये है कि तकरीबन 60 से 70 परसेंट लोग इंडिया के अंदर 5G phone का यूज़ नहीं कर रहे हैं और ना कर सकते हैं चार से पाँच साल के अंदर। देखिए, ये सरकारी डाटा है, मेरा डाटा नहीं है। सर सरकार कहती है कि 80 करोड़ लोग फ्री का राशन लेते हैं इंडिया में। जब सरकार ही कह रही है कि भाई 80 करोड़ लोग फ्री का राशन ले रहे हैं, तो ये 5G phone कहाँ से खरीद लेंगे? क्योंकि 5G network एक तो महंगा होता जा रहा है। आप इसका रिचार्ज देखना, अभी कुछ ही दिनों में इसका रिचार्ज ज़्यादा बढ़ जाएगा। और ये 5G network जिस जिस फ़ोन में चलते हैं ना भाई, वो मोबाइल फ़ोन भी महंगे ही हैं। मैं लिटरली आपको एक चीज़ बताता हूँ, अगर आप सस्ता फ़ोन खरीद लोगे ना 5G वाला, वो आपको इतना परेशान कर देगा कि आप उस फ़ोन को फेंक दोगे थोड़े दिनों में और 4G पे आ जाओगे। बात करते हैं आम पब्लिक की कि जिसे 5G network के बारे में नॉलेज भी नहीं थी, वो भी दुकान पर जाकर 5G phone मांगने लगा था और किश्तों पे लेना पड़े चाहे लेना ज़रूरी समझा पब्लिक ने। तो ये गलती हमने करी, मगर आज हम देख रहे हैं कि 4G network 5G से ज़्यादा अच्छा चल रहा है। जी मोबाइल फ़ोन आ रहे हैं ना, उनके अंदर आप देखेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन ज़्यादा अच्छी दी गई है as compare to 5G phone के। और हम सबको अपने दिमाग से एक बात निकाल देनी चाहिए कि 4G phone पुराना हो गया, 4G network पुराना हो गया, ये जल्दी चला जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला है। अभी भी पाँच साल और आराम से चलेगा, आपको कुछ भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। 5G phone के चक्कर में ना हम अपने पैसे बर्बाद कर रहे हैं।
और कुछ नहीं। बल्कि मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि देखिए हर कंपनी है ना दो मॉडल लॉन्च करती है आज के टाइम पे। जैसे कि सैमसंग ने लॉन्च किया था Samsung A thirty two five G, Samsung A thirty two four G, दोनों मॉडल सेम, मगर उसमें 5G और 4G का फ़र्क था। अगर उसके पार्ट्स का कंपैरिजन किया जाए तो 5G की डिस्प्ले सस्ती आ रही है, 4G की डिस्प्ले महंगी आ रही है। इसी में सैमसंग ए थर्टी टू में आपकी नॉलेज के लिए बता देता हूँ, सैमसंग ए बत्तीस फाइव जी की जो डिस्प्ले अभी आ रही है मार्केट में, लोकल मार्केट में, वो पाँच सौ पचास रुपये की है, और जो फोर जी है उसकी डिस्प्ले आ रही है सात सौ रुपये की। ये फोर जी फ़ोन में जो कंपनी वाले पार्ट्स लगा के देते हैं ना वो काफ़ी अच्छे होते हैं, लॉन्ग टाइम यूज़ के लिए होते हैं। और जो 5G में लगा कर दे रहे हैं ना वो ऐसा दे रहे हैं कि भैया एक साल से ज़्यादा वो फ़ोन नहीं चलता। अगर आपको 5G फ़ोन लेना ही है ना तो फिर आप बीस हज़ार से ऊपर का लेना, उससे नीचे का जितने फ़ोन आ रहे हैं ना ये सारे आपको परेशान करेंगे, चाहे कोई सी भी कंपनी का हो, चाहे Oppo, Vivo, Samsung, Motorola, Tecno, Narzo, Realme, Redmi, ये जितने भी फ़ोन होंगे ना ये सब अगर आपको 5G फ़ोन इनमें से कोई भी फ़ोन अगर आपको बीस हज़ार से नीचे मिलता है ना 5G कह के, तो आप इनको मत लेना। मैं आपको बताना चाहूँ दिल्ली में भी अभी सही से जब 5G नहीं चल रहा है तो आप अदर स्टेट का क्या ही ख्याल रखोगे। यकीन मानना मेरे पास दिन में है ना अगर 20 कस्टमर आते होंगे ना तो 20 में से 5 कस्टमर ऐसे आ जाते हैं जो 5G फ़ोन यूज़ कर रहे होते हैं और उससे वो परेशान होते हैं काफ़ी। देखना नेट नहीं चल रहा, मैंने तो रिचार्ज भी करवा रखा है। अब मैं उसको जब सेटिंग में जाके देखता हूँ तो वो 5G पे सेलेक्ट होता है और 5G नेटवर्क वहाँ होता नहीं है। जैसा कि मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम 5G नेटवर्क पे हमारा फ़ोन सेलेक्ट होता है, उसके बाद 5G नेटवर्क से जैसे ही दूर जाते हैं टावर से 4G टावर आ जाएगा। उस वक्त क्या होगा, हमारा नेट एकदम से बंद हो जाएगा। अगर हमारे मोबाइल फ़ोन में ऑटो स्विच की क्षमता नहीं होगी तो वो 4G पर अपने आप नहीं आएगा, तो उसको मैनुअली जाके आपको 4G पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। ये प्रॉब्लम मैं दिन में कम से कम चार पांच प्रॉब्लम देख लेता हूँ। 5G के इतने फ़ायदे अभी नहीं है। आपसे बस इतना कहना चाहूँगा कि आप परेशान ना हो 5G के चक्कर में कि मुझे 5G फ़ोन ही लेना है और कुछ नहीं, इसमें ये भी होता है ये भी होता है। भाई जिन जिन बंदों ने ले रखा है ना परेशान होता है। इनफैक्ट मैं आपको ये भी बताऊँ कि मेरे पास ऐसे भी कस्टमर्स हैं जिन्होंने 5G फ़ोन लिए थे और वो यूज़ करने के बाद भी है ना उन्होंने कूड़ा कबाड़ा में फेंक दिए और उसके बाद 4G फ़ोन अब चला रहे हैं। तो 4G फ़ोन में जो ज़्यादा स्पेसिफिकेशन मिल जाती है आपको, काफ़ी अच्छे पार्ट्स उसके अंदर मिल जाते हैं। वन बताऊं तो उसमें सॉफ्टवेयर अपडेट भी बहुत अच्छे मिलते हैं। आजकल देखिए 5G कह लो चाहे कुछ भी कह लो, किसी भी नाम पर जैसे कंपनियां आपको मोबाइल फ़ोन बेचती हैं ना तो वो उनमें जब अपडेट दे देती हैं एक साल के बाद वो भाई स्लो कर देती हैं आपके फ़ोन को। अगर आप एक ही फ़ोन को एक साल से ज़्यादा चलाओगे तो फिर उनके फ़ोन बिकेंगे कहाँ। और ये जो हल्की क्वालिटी का मोबाइल फ़ोन हम खरीद लेते हैं ना, जैसे कि टेक्नो, इन इन्फिनिक्स, ये छोटे छोटे जो छोटी कंपनियां जो होती हैं, हालांकि ये फ़ोन ज़्यादा बिकते हैं मार्केट में। इंडिया में सबसे ज़्यादा जो सेल होती है ना इन छोटे फ़ोनों की होती है, क्योंकि क्लास से नीचे जो लोग होते हैं ना सब यही फ़ोन खरीदते हैं। तो इनमें भी 5G प्रोसेसर लगा के दे देते हैं, मगर बाकी के जो पावर कंजप्शन जो सिस्टम होता है ना इनका सही नहीं होता है।
आप इसलिए सस्ते फ़ोन को ख़रीदना अवॉइड ही करें। अगर आपको 20 से नीचे का कोई फ़ोन लेना है ना तो 4G में ले लीजिए, 15 से नीचे ले लीजिए, चलिए फोर, 4G आप 15 तक मेरी बात मान लो आप, क्योंकि 15 के ऊपर भी अगर कुछ जाए तो Redmi Note 12 Pro ये 15 से ऊपर पड़ जाएगा, मगर इसमें काफ़ी अच्छी कॉन्फ़िगरेशन दे रखी है, तो 15 से नीचे मान लीजिए आप, 15 से नीचे कोई भी फ़ोन आप 5G का ना खरीदें। कई बंदों ने मुझे कमेंट करके पूछा था कि सर दस हज़ार रुपये में 5G phone बताइए। भाई ले तो लोगे मगर 2-3 महीने में आपका वो फ़ोन कुछ ना कुछ ख़राब हो जाएगा। और फिर आजकल सर्विस सेंटर वालों ने बहाने भी बना रखे हैं, आप किसी भी कंडीशन में लेके जाओ फ़ोन को, वो आपको सीधा बोल देते हैं कि भाई गारंटी नहीं है इस चीज़ की, ये तो फूक गया, ये तो तुमने गलत चार्जर यूज़ कर दिया, कुछ कुछ ना कुछ वो आपको आप पर ही ब्लेम डाल देंगे और वो उस काम को करके नहीं देंगे, उसके पैसे लेंगे। चलिए ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।